आज मैं आपके साथ मेरी ज़िंदगी के सबसे बेस्ट दिन के बारे में बात करूंगा। उस दिन का जो मेरा एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करूंगा, जो मेरे लिए एक सपने जैसा ही था। हेलो, मैं हूं viraj naik, अमलसाड़ गुजरात से। आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूं क्योंकि आज मैं जा रहा हूं your food lab के स्टूडियो में मेरे सबसे पसंदीदा chef sanjyot keer जी से मिलने। अभी मैं अहमदाबाद मुंबई हाईवे पे हूं और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूं उनसे मिलने के लिए। एंड फाइनली मैं आ गया हूं your food lab के स्टूडियो। तो अभी तो मुझे बताया गया है कि शेफ रेडी हो रहे हैं, तो पहले हम स्टूडियो देख लेते हैं। स्टूडियो देखते ही मेरी बोलती बंद हो गई थी और अचानक से शेफ सामने आ जाते हैं। मेरे लिए ये बिलीव कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। मुझे यकीन ही नहीं हो रहा था कि मैं chef sanjyot keer जी से मिल रहा हूँ, वो भी उनके स्टूडियो में। यहाँ पे मेरी बोलती बंद हो गई थी और मेरी हार्ट बीट्स बहुत ज़ोर से चल रही थी। तो मैं हर पल ऐसा ही सोच रहा था कि ये सच है या फिर सपना है। शेफ की पर्सनालिटी या फिर उनकी जो बात करने का जो तरीका है, मैं उससे उतना ज़्यादा प्रभावित हो गया था कि मैं जितना भी सोच के गया था कि मुझे ये बोलना है, मैं सब कुछ वहाँ पे भूल चुका था। उनसे बातचीत करते हुए मुझे पता चल रहा था कि शेफ कितने ज़्यादा Humble और कितने ज़्यादा डाउन टू अर्थ है। इनके जितने Humble इंसान से मैं पहले कभी नहीं मिला हूँ।
एंड मैं काफ़ी रेसिपीज देखी हैं, वीडियोस देखी हैं और और you doing really well.
सर बहुत बड़ी बात थी मेरे लिए।
और अब मैं आ गया हूँ your food lab के टेरेस गार्डन में। वीडियो में तो हमने ये बहुत बार देखा है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अभी आप देखिए हम कहाँ पे बैठे हैं। अभी मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ कि your food lab का किचन या फिर स्टूडियो कितना ज़्यादा खूबसूरत है। ये सब देखते देखते हमारी नज़र कांच पे पड़ी, कांच पे लिखे हुए हमारे नाम पे पड़ी। ये भी हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज था। अभी मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये देखिए, आप मेरा नाम भी वहाँ पे देख सकते हो। अभी शेफ हम सबके लिए सेव पूरी बना रहे हैं। जब ये बना रहे थे तभी पता चल रहा था कि वो कितने दिल से खाना खिलाते हैं, वो कितने दिल से खाना बनाते हैं। जैसे ही सेव पूरी हमने खा ली, उसके बाद बारी आती है दही पूरी की। शेफ ने हम सबके साथ दही पूरी खाई और उसके बाद उन्होंने उनका जो खुद का एक्सपीरियंस है वो हमारे साथ शेयर किया कि एक वीडियो बनाने में वो कितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं, वो कितना ज़्यादा सोचते हैं, तभी जो वो पाँच से सात मिनट का वीडियो है वो हमारे सामने आता है। उनकी ये सभी बातें सुन के मुझे बहुत ही कुछ सीखने को मिला। उस पल मैं सिर्फ यही सोच रहा था कि काश ये दिन यहीं पे रुक जाए। जैसे ही बात आगे बढ़ रही थी तब शेफ ने हमारे लिए बनाया ये बहुत ही बढ़िया दिखने वाले टाकोस। ये इतने ज़्यादा स्वादिष्ट थे कि ऐसे टाकोस मैंने पहले कभी नहीं खाए। उसके बाद उन्होंने हमें वड़ा पाव स्लाइडर भी खिलाया, जिसका वीडियो लेना मैं भूल गया था। अभी शेफ ने एक बड़ा तवा रख दिया है, तो यहाँ पे शेफ बना रहे हैं pav bhaji, और वो भी बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में। और pav bhaji बनाते समय एक ऐसा पल आया जो मेरी ज़िंदगी का अभी तक का सबसे बेस्ट पल था, और वो था chef sanjyot keer जी के साथ खाना बनाना। अगर सच बोलूँ तो अभी भी मैं इस पल से बाहर नहीं आया हूँ। हर दिन मैं इसी के बारे में सोचता रहता हूँ। जब ये pav bhaji बन रही थी उससे पहले हम बहुत कुछ खा चुके थे, लेकिन फिर भी इसकी खुशबू ऐसी थी कि हम ऐसा सोच रहे थे कि कब हम इसे खाएं।
और आखिर में वो पल आ ही गया, शेफ़ के साथ बैठ के pav bhaji खाना, ये एक सपने जैसा था। फिर मैंने शेफ़ के ऑटोग्राफ लिए तो उन्होंने बहुत ही बड़ा मैसेज लिख के दिया, never kill your stupid idea. इतने खूबसूरत दिन के बाद अब ये एक घड़ी ऐसी आ गई थी जहाँ पे बिल्कुल भी दिल को अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि अब घर लौटना था, लेकिन सच बोलूँ तो मुझे वहीं पे रहना था। आखिर में हम सब ने शेफ़ के साथ फ़ोटोशूट करवाया। शेफ़ ने आखिर में हमें ये बहुत ही खूबसूरत हैम्पर दिया और उसके बाद उन्होंने मेरी बीवी और बच्चे के लिए मेरी रिक्वेस्ट पे ये कहा।
हेलो पनाश और उन्नति, आपके हस्बैंड और आपके पापा बहुत ही अच्छा वीडियोस बनाते हैं, बहुत ही अच्छे, और बहुत मज़ा आया इनको मिलके। और आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत अच्छी wishes. God bless you both and take care. Cheers.
Thank you so much sir, thank you.
Thank you, thank you Viraj.
सच में ये मेरी ज़िंदगी का सबसे कीमती और सबसे खूबसूरत दिन था। मैं your food lab की पूरी टीम और उनके पूरे परिवार को तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you so much.